मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबर पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें UMB News को। और किस जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं, हमको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए देखते हैं कैसा रहेगा पूरे देश के मौसम का हाल।
मौसम विभाग की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में एक पश्चिमी विक्षोभ पहुंच गया है, जिसके असर से बारिश देखने को मिलेगी। इसके अलावा अट्ठाईस उनतीस मार्च को एक और पश्चिमी विक्षोभ आ रहा है, जो बारिश की गतिविधियों में तीव्रता लेकर आएगा। मौसम विभाग की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक हिमाचल प्रदेश में तेज हवाओं के साथ गरज और ओलावृष्टि देखने को मिल सकती है। इसी के साथ पंजाब, गंगई, पश्चिम बंगाल में तेज हवाओं के साथ बिजली चमकने की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। वहीं जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद, हरियाणा, चंडीगढ़ के सुदूर इलाकों में बिजली चमकने के साथ हल्की बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। मौसम विभाग की माने तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद में गरज के साथ बिजली, ओलावृष्टि की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। इन जगहों पर हो सकती है बारिश। मौसम विभाग के मुताबिक मार्च के आखिरी दिनों में कई जगहों पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश होने की उम्मीद जताई गई। हिमाचल प्रदेश, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के सुदूर इलाकों में बारिश, ओलावृष्टि की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। पश्चिमी यूपी में 28 मार्च से दो दिनों तक गरज के साथ बारिश की बौछारें पड़ने की संभावना है। उनतीस मार्च को पश्चिमी यूपी में एक दो स्थानों पर बिजली चमकने और गरज के साथ बारिश हो सकती है। तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना भी जताई गई है। पश्चिमी यूपी के कुछ जनपदों में 30 मार्च तक ऐसा ही मौसम रहने का अनुमान है। इस दौरान उनतीस मार्च नोएडा, गाजियाबाद, बागपत, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, पीलीभीत, बिजनौर, मुरादाबाद में तेज हवाओं के साथ बारिश की संभावना है। तीस मार्च को आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कानपुर, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, फतेहपुर और कौशाम्बी में बारिश का अनुमान जताया गया है। एमपी के बत्तीस जिलों में बूंदाबांदी के आसार। एमपी मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि पश्चिमी विक्षोभ के एक्टिव होते ही अरब सागर से नमी आएगी और प्रदेश में उनतीस और तीस मार्च को बादल छाने के साथ कहीं कहीं पर हल्की बारिश होगी। इस दौरान भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन समेत बत्तीस जिलों में बादल छाए रहने के साथ बूंदाबांदी की संभावना है। उनतीस मार्च को भोपाल, इंदौर, उज्जैन, रायसेन, विदिशा, सीहोर, नर्मदापुरम, राजगढ़, देवास, अशोकनगर, शिवपुरी, ग्वालियर, शाजापुर, मंदसौर, नीमच, गुना, दतिया, भिंड, मुरैना, जबलपुर, नरसिंहपुर, सिवनी, पन्ना, दमोह, श्योपुर कला, सिंगरौली, रीवा, मऊगंज, सागर, टीकमगढ़, छतरपुर और निवाड़ी में मौसम बदल सकता है। राजस्थान मौसम विभाग के मुताबिक एक नए पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से उनतीस और तीस मार्च को पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर और शेखावाटी क्षेत्र में कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। उनतीस मार्च को जयपुर, भरतपुर, कोटा, शेखावाटी और बीकानेर संभाग में कहीं कहीं बारिश तो तीस मार्च को भरतपुर, कोटा और बीकानेर संभाग में हल्की बारिश के साथ मौसम बदल सकता है। उनतीस मार्च को अलवर, झुंझुनू, बीकानेर, चुरू, हनुमानगढ़ और श्रीगंगानगर, वहीं तीस मार्च को अलवर, भरतपुर, दौसा, धौलपुर, झुंझुनू, चुरू, हनुमानगढ़ और श्रीगंगानगर में मेघ गर्जन और वज्रपात का येलो अलर्ट जारी हुआ है। बिहार के इन जिलों में बारिश के आसार। पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, किशनगंज, मधुबनी और सीतामढ़ी में हल्के से मध्यम स्तर की बारिश रिकॉर्ड हुई है।
आज किशनगंज, अररिया में हल्की बारिश हो सकती है। वहीं इसी महीने के आखिरी दिन तीस और इकतीस मार्च के बीच सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर, वैशाली, मधुबनी, दरभंगा, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, सहरसा, मधेपुरा, किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार में हल्की से मध्यम स्तर की बारिश का होने का अनुमान है।
मौसम की हर लेटेस्ट खबर पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें UMB news. अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।